How to fix OnePlus 7T Pro OTP not received problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा OTP not received problem आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपके मोबाइल पे OTP received ही नहीं होते तो दोस्तों आपको यहाँ पे क्या प्रॉब्लम हुआ है और कैसे आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा, क्या रीज़न से क्या सॉल्यूशन करना होगा, वो सारी चीज़ मैं आपको इस वीडियो पे बताने वाला हूँ। ठीक है, वीडियो को अंत तक देखें, जो भी सॉल्यूशन होगा उसको फॉलो करें, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको चेक करना है आपके मोबाइल पे इनकमिंग है या नहीं है। ठीक है, आपके मोबाइल पे रिचार्ज होना चाहिए, साथ ही साथ मोबाइल को रिस्टार्ट कर ले, नेटवर्क वगैरह चेक कर ले, उसके बाद रीचेक करके देखें। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं होते सिम कार्ड को इंसर्ट, इजेक्ट और इंसर्ट करके देख सकते हैं। ठीक है, ये भी करके देखें, अगर प्रॉब्लम सॉल्व होते हैं ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो सेटिंग पर जाके सिस्टम को ओपन कीजिए और नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कीजिए। उसके लिए रीसेट ऑप्शन पे जाना है, रीसेट वाईफाई मोबाइल ब्लूटूथ पर क्लिक करना है, अपना सिम सेलेक्ट करना है और रीसेट पे क्लिक करके मोबाइल पासवर्ड दे देना है। उसके बाद दोबारा से चेक करके देखें, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो जाइए दोस्तों अपने प्ले स्टोर में मैसेज ऐप को सर्च कीजिए और मैसेज ऐप को अपडेट कीजिए। मैसेज ऐप अपडेट करने के बाद आपको जाना है सेटिंग, स्क्रॉल डाउन कर ले थोड़ा सा, ऐप एंड नोटिफिकेशन पे जाइए, सी ऑल ऐप्स पर क्लिक कीजिए, मैसेज ऐप को यहाँ पे आपको जल्द से सर्च कर लेना है और उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, स्टोरेज एंड कैश पर जाना है, क्लियर स्टोरेज पर क्लिक करना है, ओके कर देना है और उसके बाद आपको बैक करना है। जैसे बैक करेगा आपको मिलेगा परमिशन। परमिशन पे दोस्तों आप चेक करें सारे परमिशन अलाउ रहे, सारे परमिशन अलाउ करने के बाद आपको बैक कर देना है, बैक कर देना है और उसके बाद मोबाइल को रिस्टार्ट करके दोबारा से चेक करके देखना है, तो आपका प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो ठीक है, अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तों आपको मैसेज पर जाना है, उसके बाद थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है एंड then setting पर जाना है। ठीक है, जनरल पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे आपका मैसेज ब्लॉक लिस्ट को चेक कीजिए। तो जियो नंबर के लिए जाते हैं तो यहाँ पे देखते हैं ब्लॉक लिस्ट का ऑप्शन नहीं है, तो जनरल सेटिंग पर जाते हैं और यहाँ पे चेक करके देखते हैं कि हमारे कोई ब्लॉक लिस्ट पे है या नहीं है। इनेबल स्पैम प्रोटेक्शन मैंने दिया दे रखा है, और यहाँ पे दोस्तों कोई भी ऐसा ऑप्शन नहीं है जिससे हमारा मैसेज ब्लॉक हो, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे ऑप्शन से स्पैम एंड ब्लॉक पर जाइए दोस्तों, थ्री डॉट्स में क्लिक करके तो ये ऑप्शन आपको मिलेगा, ठीक है। ब्लॉक कंटेक्स्ट पर जाइए और अगर आपने अननोन मैसेज को ब्लॉक कर रखा है तो उसको अनब्लॉक कर दीजिएगा और उसके बाद आपको मैसेज आना शुरू हो जाएगा। क्योंकि अनब्लॉक अन, अननोन मैसेज को अगर ब्लॉक कर देते हैं तो दोस्तों न्यू मैसेज आपको रिसीव नहीं होगा, क्योंकि ओटीपी हमेशा अलग-अलग नंबर से आते हैं, ठीक है। तो आपको वो अनब्लॉक जो है करना पड़ेगा, उसके बाद आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपका प्रॉब्लम सॉल्व होगा। और दोस्तों यहाँ पर एक चीज़, अगर आपके मोबाइल पे सिर्फ ओटीपी ही नहीं, सारे मैसेजेस नहीं आ रहे, तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, आप सॉल्यूशन तो सेम ही कर सकते हैं, लेकिन आप अपने नेटवर्क ऑपरेटर को कॉल करके भी पूछ सकते हैं कि आपको यहाँ पे मैसेज ओटीपी कुछ भी रिसीव क्यों नहीं हो रहा है, क्या प्रॉब्लम हुआ है आपके मैसेजिंग के साथ में, ठीक है। तो आपको सॉल्यूशन रीज़न सब कुछ बता देगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो ये था दोस्तों OTP not received problem solution. उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.